आप देख रहे हैं The Right News, मैं हूं भारती कौल। आज हम आपसे रूबरू करवा रहे हैं रोहित भट्ट जी को, जो कि TRN के साथ साथ फाउंडर डायरेक्टर वोमेद भी हैं। वोमेद इनका पैशन है, इनकी ड्राइव है, इनकी इंस्पिरेशन है और ये और सभी को भी इसके साथ अपने साथ साथ इंस्पायर करते हैं। तो रोहित जी, आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे पे आपसे बात करने जा रही हूँ, जो कि हमारे लिए, हमारी स्टेट के लिए, यूटी के लोगों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि हम जो ये EK AUR BIRBAL स्टेज करने जा रहे हैं और आज तक इसके कितने सारे शोज हो चुके हैं, ये आपसे मैं जानना चाहूँगी।
आ, सबसे पहले तो मैं दर्शकों को ये बताना चाहूँगा कि वो शायद ये सोच रहे होंगे कि खुद ही TRN पे ये दोनों क्यों आ रहे हैं।
हाँ जी।
बेसिकली हम अवेयर करना चाहते हैं अपने चैनल के माध्यम से ही आप सबको EK AUR BIRBAL प्ले के बारे में। आ, बहुत ज़रूरी था कि EK AUR BIRBAL जैसा प्ले आए और वो राकेश रोशन भट्ट जी जो हमारे मेंटर हैं, राइटर हैं, उनके कलम से लिख के ये प्ले आया। और ये बहुत स्पेशल प्ले इसलिए बनता है क्योंकि 2014 में जब उन्होंने इस प्ले को लिखा 2014 में, तब तक हम लोग थिएटर में कर रहे थे बट इतना सक्सेस हमें नहीं थी। और यही वो एक प्ले है EK AUR BIRBAL।
हम्म।
उस टाइम पे आप भी शायद हमारे साथ नहीं जुड़े हुए थे, तब आप जुड़े नहीं थे।
जी, तब नहीं जुड़े थे। नहीं।
तो ये EK AUR BIRBAL का जो प्ले था, इसमें Abhinav Theatre में पांव रखने की जगह नहीं थी और Abhinav Theatre की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा प्ले हुआ जहां लोग नीचे बैठे थे और बाहर दरवाजा गेट को बंद करना पड़ा ताकि लोग अंदर ना आए, इतना हाउसफुल था।
हम्म। हम्म। अंदर ना आए।
बहुत सारे ऐसे वीवीआईपीज थे जो कि खुद सरप्राइज हो गए और नीचे बैठ के उन्होंने प्ले देखा। तो हमारे लिए स्पेशल है क्योंकि हमें जो एज अ वमेद हमें जो ग्रोथ मिली है वो इस प्ले की वजह से मिली है।
हम्म।
और मैं ज़रूरी कहना चाहूँगा कि राकेश रोशन भट्ट जी के ही द्वारा लिखे हुए प्ले हम हर साल फेस्टिवल में करते हैं।
हम्म।
उनके जितने भी प्लेज उन्होंने किए हैं, अतीत के साक्षी, EK AUR BIRBAL या चौपरी गाश या गाढ़बत, बहुत सारे प्लेज हैं उनके। रोमुत भट्ट वो भी हमारा प्ले है, आने वाले दिनों में हम वो भी करने वाले हैं।
यस, हाँ।
EK AUR BIRBAL जो हिस्ट्री में अगर हम इसको जाते हैं तो उस टाइम तक जब तक ये प्ले नहीं लिखा गया था तब तक सब लोगों को पता था कि जब हमने बोला हम EK AUR BIRBAL करने जा रहे हैं, हमारी कम्युनिटी से हमारे कुछ सीनियर भी थे जो, जो बोलते थे अच्छा ये अकबर BIRBAL की कहानी आप करने वाले हो।
हम्म, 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 हम्म।
तो जब हमारे सीनियर्स को पता नहीं था तो यंग जनरेशन को कहां से पता लगेगा कि EK AUR BIRBAL क्या था।
बिल्कुल।
तो पंडित BIRBAL दर की ये हिस्ट्री, इसको सामने लाने में मैं कहता हूं कि सबसे बड़ा श्रेय जो है वो हमारे मेंटर राइटर राकेश रोशन भट्ट जी का है, जिन्होंने इतने बिजी शेड्यूल में होने के बावजूद इस प्ले को बहुत बखूबी लिखा है।
हम्म, हम्म।
और इसके हमने बहुत सारे शोज किए हैं, अक्रॉस इंडिया हमने शोज किए हैं।
हम्म, हम्म।
और आ, ये जो अभी हम इसको 10 तारीख को करने वाले हैं, मैं दर्शकों को ज़रूर बताना चाहूँगा कि 10 तारीख को साढ़े तीन बजे आप ज़रूर Abhinav Theatre जम्मू में जितने भी लोग हैं आप इसे शेयर करें और शेयर करके आप आपके आस पड़ोस में जितने भी लोग हैं जो इंटरेस्टेड हैं थिएटर को देखने में और कश्मीरी पंडितों की हिस्ट्री को जानने में इंटरेस्टेड हैं, वो आ सकते हैं। ट्यूसडे को ट्यूसडे को साढ़े तीन बजे Abhinav Theatre जम्मू में दस तारीख टेंथ तारीख को, जी जी दस जनवरी को आप Abhinav Theatre में आइए और साढ़े तीन बजे इस प्रोग्राम को देखिए।
दस तारीख को, टेंथ अप्रैल जी, टेंथ जनवरी
इसके साथ साथ इस प्रोग्राम में कुछ अनाउंसमेंट्स भी है, आ, वो ज़रूर हम करेंगे। और साथ साथ में हमारे कुछ बच्चे हैं जिन्होंने beat boxing championship national level की चैंपियनशिप जीती है, हम उनकी परफॉर्मेंस भी देखेंगे।
हम्म
साथ साथ में हम उन्हें ऑनर भी वोमेद की तरफ से कर रहे हैं।
हम्म जी।
आ, उनके नाम इसलिए नहीं बता रहा हूं क्योंकि आपको पता लगना चाहिए हमारे दर्शकों के कि हमारे जम्मू कश्मीर में कितना टैलेंट है। शायद बीट बॉक्सिंग का अभी कंसेप्ट भी नहीं कुछ लोगों को होगा, लेकिन जब आप Abhinav Theatre में आएंगे आप वहां देखेंगे कि इन बच्चों की जो नेशनल लेवल में जीते हैं कंपटीशन को वो क्या है। तो भारती जी, मैं ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि पंडित BIRBAL दर जो अफगानी रूल हमारा एटीन सेंचुरी में था, कैसे महाराजा रंजीत सिंह जी के पास ये गए, इन्होंने कैसे सैक्रिफाइस किया।
हम्म हम्म
और बोला जाता है कि कश्मीरी पंडित सैक्रिफाइस नहीं करते, कश्मीरी पंडित डरपोक हैं, कश्मीरी पंडित अपना सोचता है।
हम्म
लेकिन अगर हम पास्ट में जाएं तो ऐसी बहुत सारी एग्जाम्पल सामने हैं। उसमें से सबसे बड़ी एक एग्जाम्पल पंडित BIRBAL दर जी की है।
मैं भी बहुत प्राउडली ये बना बताना चाहूंगी कि मैं उसी फैमिली को बिलोंग करती हूँ, पंडित BIRBAL दर्जी की फैमिली को, हमारे एंसेस्टर्स हैं। और ये हमारे बच्चों के लिए देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि जो हमारी अपब्रिंगिंग, हमारे आने वाली जो नस्लें हैं, उन्हें पता लगे कि हमारे जो कि पूर्वज क्या थे, उन्होंने समाज के लिए क्या क्या किया, अपनी कंट्री के लिए क्या किया और कैसे वो हिंदू राज को लेके हमारे वापस आए। तो रोहित जी, ये बात बहुत ज़रूरी है कि इसमें हमारे बच्चे पार्टिसिपेट करने चाहिए, बच्चे आने चाहिए, स्कूल के, कॉलेजेस के, यूनिवर्सिटी के, जितने भी ज़्यादा हों बच्चे आने चाहिए।
जी
तो उसको टारगेट करने के लिए कुछ है आपके दिमाग में?
देखिए, हमने बहुत सारे स्कूल से बात भी की है, इनफैक्ट आप ही ने बात की है, तो होपफुली कि अगर स्कूल खुल जाते हैं तो हमारे साथ बहुत स्कूल्स और कॉलेजेस के स्टूडेंट भी होंगे।
हम्म जी। हम्म
आ, लेकिन मैं ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि हमारा EK AUR BIRBAL का ये 2014 के बाद से अब तक का ट्वेंटी सिक्स्थ परफॉर्मेंस है।
हाँ जी, हाँ।
छब्बीसवीं बार हम इसे आ, खेल रहे हैं Abhinav Theatre में। इससे पहले बहुत जगह पे हमने इसको किया है। आ, मैडम, मुझे लगता है कि अब इस अनाउंसमेंट के बाद हमारे दर्शक खुद ही ये इस मैसेज को स्प्रेड करें और आगे तक इस बात को ले जाएं कि ये प्ले हमारी नई जनरेशन, खाली कश्मीरी पंडित कम्युनिटी नहीं, मैं कह रहा हूँ जम्मू कश्मीर में, जम्मू में जितने भी लोग हैं वो सब अपने बच्चों को लाएं और इस चीज़ से रूबरू करवाएं, दिखाएं कि हमारी हिस्ट्री क्या है। दस जनवरी को साढ़े तीन बजे Abhinav Theatre में।
बहुत शुक्रिया रोहित जी, और मैं चाहूंगी कि हमारे दर्शक जो की है इस पे गौर करें और अपने साथ अपनी फैमिलीज, फ्रेंड्स, बच्चों सबको लेके ये प्ले देखने के लिए जरूर आएं। शुक्रिया, थैंक यू, धन्यवाद।
धन्यवाद, थैंक यू.
Thank you.